गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, राम राम। स्वागत है आप सभी का वेटिकन यूट्यूब चैनल पे। मैं अनिल पुनिया आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जल्दी से एक बार जुड़िए और बताइए क्या आप सभी को आवाज आ रही है। Very good evening Meenakshi, Suresh, Rohit, Nisha, सभी बच्चों को गुड आफ्टरनून। सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। जल्दी से एक बार जुड़ो और बताओ आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है, और साथ के साथ सेशन को शेयर करो। आज से हमने नई सीरीज स्टार्ट की है बच्चों, Chak De Phatte सीरीज, और maths में चक दे फट्टे करेंगे हम, फट्टे चक देंगे Delhi Police और Chandigarh Police और सीटी या जो भी एग्जाम आप देने वाले हो, maths के क्वेश्चन जहां भी आएंगे, जिस भी एग्जाम में maths का सिलेबस आएगा ना, उस सभी के लिए चक दे फट्टे रहेंगे भाई। उस सभी के लिए, सभी एग्जाम्स के लिए फट्टे चक देंगे हम इस सीरीज से। और बहुत ही अच्छी ये सीरीज रहने वाली है। टॉपिक वाइज सीरीज हम ये स्टार्ट करने जा रहे हैं आज से। और आज हमने ये टॉपिक जो उठाया है, पहला जो टॉपिक उठाया है वो उठाया है कौन सा बच्चों, वो उठाया है हमने Number System. Number System के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस से हम शुरुआत करने जा रहे हैं। आज पहली क्लास है, फर्स्ट डे है। गुड इवनिंग सभी को, good afternoon, good afternoon, good afternoon. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार इंदु, नमस्कार भाई, कुमार दर्शन, सन्नी, काजल, सुरेश, सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत है। नंबर सीरीज हमने, Number System हमने स्टार्ट किया है। डेली ढाई बजे हम लाइव आएंगे बच्चों। तो आज ये हमारी पहली क्लास रहने वाली है Number System की, और इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट और उनके क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम क्वेश्चन सीरीज लेके आए हैं। आज जो क्वेश्चंस हम करेंगे बच्चों वो कैसे रहेंगे, सबसे पहला सवाल आपके सामने मैं लेके आ चुका हूं, पढ़िए इसके इसको और बताइए जल्दी से क्या आंसर आएगा। <clears throat> Good afternoon Indu, very good afternoon बच्चे, स्वागत है आपका। मिस मत करना एक भी क्लास, सारी की सारी क्लास अटेंड करते रहना, नंबर नहीं कटेगा बच्चों। इब्राहिम खान जी नमस्कार, मीनाक्षी, सभी को नमस्कार, सभी को नमस्कार। सैटरडे वाले टेस्ट के क्वेश्चंस भी करवा दे करवा देंगे बच्चों, वो भी वो भी करवा देंगे, आप चिंता ना करें। पढ़िए जल्दी से, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्या है देखिए, हमें दे रखा है सेवन एट।
Seven eight one six zero five में एक के स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर क्या है? इसमें एक के स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर अगर हमें देखना है, देखो सेवन एट थोड़ा सा आ, बड़े डिजिट्स में लिख लेते हैं, फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं भाई। और यहां से अगर हमें स्थानीय मान इसका जानना है, देखो इसका स्थानीय मान अगर आपको लिखना है तो एक, इसके बाद जितनी भी जीरो, जितने भी डिजिट है ना उतनी जीरो लगा दो, ये आ गया स्थानीय मान। और इसका जातीय मान, जातीय मान तो जो ये डिजिट है वही लगाओ, और दोनों का डिफरेंस करना है तो डिफरेंस हमारे पास क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा बच्चों नौ सौ निन्यानवे। डिफरेंस क्या आएगा, डिफरेंस आएगा नौ सौ निन्यानवे, ट्रिपल नाइन, ये आपका आंसर रहेगा भाई, ट्रिपल नाइन आपका आंसर आ जाएगा इसमें, ठीक है। ये ये क्या है, ये है स्थानीय मान, स्थानीय मान, ठीक है। और ये क्या है, ये है बच्चों जातीय मान, जातीय मान, प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का डिफरेंस हमें निकालना था, तो बड़े आराम से आप कर सकते हो बच्चों, ठीक है, बड़े आराम से आप कर सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, पढ़ो जल्दी से और बताओ क्या आंसर आएगा, पढ़ो जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, फिफ्थ बिल्डिंग नहीं, building number seven first floor से ये क्लास चल रही है आज बच्चों। Building first, building number seven first floor से ये क्लास चल रही है। राम राम विकास चहल जी, राम राम भाई नमस्कार। सरिता खत्री जी गुड आफ्टरनून, नमस्कार। रिपीट करें, रिपीट कर देते हैं। देखो बड़ा ही आसान सवाल था भाई लास्ट जो आपने पढ़ा है। क्या दे रखा था बच्चों, ध्यान से सुनो। एक के स्थानीय मान और जातीय मान का अंतर हमें निकालना था। एक के स्थानीय मान, एक का स्थानीय मान कितना है, थाउजेंड ही तो है। एक का स्थानीय मान कितना है, हजार है। किसी का भी स्थानीय मान चाहिए ना, उस डिजिट को लिखो और उसके पीछे जितने डिजिट है उतनी जीरो लगा दो, यह है स्थानीय मान। और जातीय मान तो वो डिजिट ही जातीय मान है, जैसे एक का जातीय मान एक ही है, दो का दो ही है, पांच का पांच ही है, सात का सात ही है, जातीय मान सेम रहता है बच्चों, ठीक है। अब जैसे ये क्वेश्चन आया है, इसको कैसे करेंगे, ध्यान से सुनो। क्या दे रखा है हमें, दे रखा है सिक्स नाइन।
eight three seven four eight two, इसके फेस वैल्यूज का डिफरेंस निकालना है। आठ की फेस वैल्यूज का डिफरेंस, इस आठ की फेस वैल्यू क्या है? आठ ही है, और इस आठ की फेस वैल्यू क्या है? आठ। दोनों का डिफरेंस करोगे क्या आएगी? डिफरेंस करोगे तो वैल्यू आ जाएगी जीरो। वैल्यू क्या आएगी बच्चों? वैल्यू आएगी जीरो। ठीक है, वैल्यू आएगी जीरो। समझे क्या? यहां पे क्या दे रखा था हमें? एक वैल्यू दे रखी है, एक नंबर दे रखा है, उसकी फेस, उसमें एट की फेस वैल्यू का डिफरेंस हमें करना था। तो यहां से इसकी फेस वैल्यू आठ है और इसकी फेस वैल्यू भी आठ ही है, दोनों का डिफरेंस करेंगे तो जीरो आएगी। तो आंसर यहाँ पे क्या बन रहा है बच्चों? आंसर यहाँ पे आपका जीरो बन रहा है। तो ये है आपका फेस वैल्यूज का डिफरेंस। फेस वैल्यू हमेशा देखो ध्यान से सुनो, फेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो फेस वैल्यू जीरो की फेस वैल्यू जीरो है, एक की फेस वैल्यू एक है, दो की फेस वैल्यू दो है, फिक्स होते हैं ये, तीन की फेस वैल्यू तीन ही है, चार की फेस वैल्यू चार है, पांच की फेस वैल्यू बच्चों पांच है, और ऐसे ही छह की फेस वैल्यू छह है, सात की फेस वैल्यू सात है, आठ की फेस वैल्यू बच्चों आठ है, और नौ की फेस वैल्यू क्या है बच्चों? नौ है। तो यहां से आठ कहीं भी लिखा हो उसकी फेस वैल्यू आठ ही रहेगी, उसकी फेस वैल्यू क्या रहेगी? आठ, आठ ही रहेगी। तो दोनों जगह इसकी फेस वैल्यू भी आठ है, इसकी भी आठ, दोनों का डिफरेंस करेंगे तो रिजल्ट आपको क्या मिलेगा? रिजल्ट यहां पे जीरो मिलेगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, पढ़ो जल्दी से और बताओ क्या आएगा। सर जी बिल्कुल डेली लेंगे भाई रिंकू अहलावत जी, डेली क्लास रहेगी। कितने बजे? ढाई बजे से लेकर साढ़े तीन के बीच में। और अभी हमने टॉपिक वाइज सीरीज आज से स्टार्ट की है, पहली क्लास है इस सीरीज की, इस सीरीज की पहली क्लास है, Chak De Phatte सीरीज रहेगी बच्चों ये, चाहे Delhi Police का टेस्ट हो, चाहे Chandigarh Police का टेस्ट हो, चाहे आपका एचएसएससी सीईटी का टेस्ट हो, चाहे एसएससी का टेस्ट हो, या फिर आपने देना है एयरफोर्स का अग्निवीर का पेपर, तो भी यहां से आप वाई ग्रुप के सारे सवालों को निकाल जाएंगे बच्चों। ठीक है, सारे के सारे सवालों को निकाल जाएंगे। पहला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जल्दी से पढ़ो और आंसर बताओ क्या आएगा। वेरी गुड। और साथ के साथ सेशन को जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। क्या दे रखा है ये आपको दे रखा है, एक वैल्यू दे रखी है बच्चों, एक नंबर दे रखा है। नंबर क्या दे रखा है? नंबर दे रखा है फोर टू, फिर है स्टार, फिर है सिक्स जीरो फाइव थ्री, स्टार के जातीय मान और तीन के स्थानीय मान का योग दस है। किसी का जातीय मान वो खुद वैल्यू होती है।
इसका स्थानीय मान तीन है, इनका जोड़ क्या दे रखा है बच्चों? दस। तो स्टार की वैल्यू क्या आएगी? दस माइनस तीन, कितना आएगा भाई? ये आपका सात आएगा। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? आंसर हो जाएगा सेवन। आंसर क्या आएगा बच्चों? आंसर आपका सेवन आएगा। बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है, बहुत सारे बच्चों ने एकदम सही जवाब दिया है, वेरी गुड। सेवन आपका आंसर इस सवाल का रहने वाला है। तो बड़े शानदार तरीके से आप ऐसे ऐसे टाइप्स को सीखोगे बच्चों, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे लगा दिया है। नमस्कार भाई साहिल मलिक जी, नमस्कार, स्वागत है बच्चे आपका। पढ़ो जल्दी से, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। डेली ढाई से लेकर साढ़े तीन बजे के बीच में बच्चों खूंखार तरीके से पढ़ेंगे हम, खूंखार एकदम फट्टे चक देंगे, सभी एग्जाम्स के फट्टे चक देंगे। पढ़ो जल्दी से, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। सर जी नेम कहां से मिला आपको? एक नंबर का नाम है सीरीज का। आ जाओ आ जाओ जल्दी पढ़ो, शाबाश। सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और आठ अंकों की छोटी से छोटी संख्या के बीच में अंतर क्या है? सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और आठ अंकों की छोटी से छोटी संख्या के बीच में अंतर कितना है? कैसे करेंगे? सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है भाई? सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या है सेवन टाइम्स नाइन, ये है। और आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या है एक के बाद सात जीरो है। इन दोनों का डिफरेंस करेंगे तो इन दोनों का डिफरेंस क्या आएगा? इन दोनों का डिफरेंस वन ही आएगा बच्चों। तो आंसर हमारा क्या रहेगा? आंसर हमारा ये हो जाएगा वन। ठीक है, सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या और आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या में अंतर कितना है? एक का ही अंतर है। ये देखो, जब कभी भी आपको सबसे छोटी संख्या लिखनी है, जैसे आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखनी है तो एक तो वन और बाकी सात डिजिट क्या आएंगे? जीरो। बाकी सात डिजिट क्या आएंगे बच्चों? सात डिजिट आएंगे आपके जीरो। ठीक है, ऐसे ही अगर आपको सबसे बड़ी संख्या लिखनी है, जैसे सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या थी तो सात बार नौ लिखेंगे। क्या? सात बार नौ लिखेंगे, वो सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या होगी। आठ अंकों की सबसे छोटी में एक तो आएगा एक और बाकी सात आ जाएंगे जीरो। ठीक है, तीन की प्लेस वैल्यू तीन ही थी भाई, इसमें तीन की प्लेस वैल्यू तीन ही है, इसके बाद कोई डिजिट है ही नहीं। तीन की प्लेस वैल्यू तीन ही है, है ना। और स्टार की वैल्यू क्या है? स्टार की फेस वैल्यू स्टार ही रहेगी, यहाँ पे तो वो डिजिट आएगा, दोनों का जोड़ हमें दस दे रखा है। तो ये क्वेश्चन आप इस तरीके से कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है बच्चों।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे लग चुका है, जल्दी से पढ़ेंगे और आंसर बताएंगे क्या आएगा। पढ़िए जल्दी से, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। शाबाश, बहुत सारे बच्चों ने अभी तक अटेंडेंस नहीं लगाई है, सेशन को लाइक शेयर नहीं किया है बच्चों, बहुत सारे बच्चों ने। पढ़ो जल्दी से, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। शाबाश, डी आएगा। पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जो एक से शुरू और दो पे खत्म हो जाए? मतलब पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या है ना, पांच अंक हैं, पांच, एक से शुरू है और दो पे खत्म है, तो बीच में सारे नौ आएंगे। अगर बड़ी चाहिए तो बीच में सारे नौ आएंगे और छोटी चाहिए तो बीच में सारी जीरो आएंगी। छोटी अगर चाहिए ना तो बीच में सारी क्या आएंगी? जीरो। ठीक है, बीच में सारी की सारी क्या आ जाएंगी? जीरो। क्या था? Find the five digit largest number digit two beginning with digit one and ending with. अच्छा, दो पर खत्म हो, यहां पे ये टू यहां नहीं आएगा, एंड विद टू यहां पे आएगा, टू यहां पे टू आएगा बच्चों। ठीक है, beginning with digit one and ending with digit large largest number digit beginning with one ending with two, तो ये आपका आंसर रहेगा। और यहां से आप देख पा रहे हो ये आपका डी ऑप्शन आंसर आ जाएगा बच्चों। क्या आ जाएगा? डी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पढ़ो। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अगला भी ऐसा ही है, इसी टाइप का है, बताओ जल्दी से। Good afternoon Moni Hooda ji, very good afternoon बच्चे। आ, हाँ शाबाश। बालाजी चलोगे घूमने? बालाजी घूमने जाते हैं? अच्छा भाई पढ़ो, पहले क्वेश्चंस को सॉल्व करो, घूमने फिरने की बातें तो बाद में करेंगे, जॉब मिल जाएगी तब आप लोगों को, फिर देखेंगे कौन कौन घुमा के लाएगा। अभी तो बेरोजगारी में हो आप लोग। क्या आएगा देखो, छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या बताओ जिसका प्रथम अंक छह और अंतिम अंक एक है। छह अंकों की है भाई, छह अंकों की है, एक दो तीन चार पांच छह।
पहला अंक छह है और अंतिम अंक एक है और छोटी है, तो सारे जीरो लगा दो बीच में, चार बार जीरो आ जाएंगी। तो यहां पे वैल्यू आपकी क्या बनेगी? वैल्यू बनेगी बी ऑप्शन। वैल्यू क्या बनेगी भाई? वैल्यू बनेगी बी ऑप्शन। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन लिखो, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़ो जल्दी से। कितने बजे तक होती है क्लास? पूजा दलाल जी साढ़े तीन बजे तक होती है, ढाई से लेकर साढ़े तीन के बीच में रहती है हमारी क्लास, ढाई से साढ़े तीन। बताओ। वेरी गुड, पढ़ो बच्चों, ऑप्शन साफ नहीं दिख रहे, ऑप्शन साफ तो दिखने चाहिए भाई। देखो क्या दे रखा है, तीन एक चार, हमें क्या दे रखा है, तीन एक चार दो और जीरो, दो और जीरो, इनसे बनने वाली एक अंक का एक ही बार प्रयोग करते हुए पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या। पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या अगर हमें चाहिए, सबसे बड़ी बड़ी संख्या क्या बनेगी? बड़ी बनेगी चार तीन दो एक जीरो। और सबसे छोटी क्या बनेगी? सबसे छोटी में आगे जीरो नहीं आ सकती बच्चों, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। एक जीरो दो तीन चार, इनका हमें डिफरेंस करना है तो घटा लो, डिफरेंस करना है बच्चों घटा लो। घटाओगे तो माइनस करते हैं, माइनस करेंगे तो ये आएगा छः, ये आएगा सात, ये आएगा नौ और ये आ जाएगा दो और यहाँ पे आएगा तीन। तीन दो नौ सात छः, तीन दो नौ सात छः, ये आपका किस ऑप्शन में है भाई? ये है आपका सी ऑप्शन में। किस ऑप्शन में बच्चे? सी ऑप्शन में है। तो सी ऑप्शन आपका आंसर एकदम सही है, बिल्कुल सही है सी ऑप्शन। ठीक है, इन अंकों का प्रयोग करते हुए सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या हमें निकालनी है। सबसे बड़ी तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख लो अंकों को, और सबसे छोटी के लिए असेंडिंग में लिखो, लेकिन पहले जीरो नहीं लिख सकते आप। पहले जीरो लिखोगे तो वो चार अंकों में आ जाएगी। पूजा गलत है, छोटी संख्या गलत है बच्चे। छोटी संख्या क्या आएगी? छोटी संख्या में पहले जीरो नहीं लिख सकते। जीरो अगर आपने पहले लिख दिया ना तो वो चार अंकों की बनेगी, आगे जीरो नहीं लिखेंगे आप। अगर आप ऐसे लिख रहे हैं ना जीरो एक दो तीन चार ऐसे लिख रहे हैं तो ये चार अंकों की है, पांच अंकों की नहीं है। पांच अंकों की संख्या में काउंट नहीं होगी ये, ठीक है, तो ये तो गलत हो जाएगा बच्चों, समझे? ये आएगी पांच अंकों की सबसे छोटी इनमें से। अगला पढ़ो, बताओ जल्दी से क्या आएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, जल्दी पढ़ो और बताओ। शाबाश, जल्दी पढ़ो और बताओ बच्चों। वेरी गुड। हेलो नमस्कार भाई, सीमू कुमारी जी नमस्कार, पिज्जा गुड आफ्टरनून बच्चे, गुड आफ्टरनून सारे बच्चों को स्वागत है। एक नई सीरीज Chak De Phatte series start हुई है बच्चों आज से। सभी बच्चों को बता देता हूं ढाई बजे क्लास स्टार्ट हुआ करेगी डेली, और टॉपिक वाइज सीरीज है, चाहे Delhi Police का एग्जाम देना है, चाहे सीईटी मेंस देना है, चाहे आपने Chandigarh Police का एग्जाम देना है, चाहे एसएससी, कोई भी देना है, maths के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेके आऊंगा, डेली लेके आऊंगा, प्रीवियस ईयर लेके आऊंगा, ठीक है। हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट सीरीज ये रहने वाली है। ओके, तो डेली जुड़ेंगे आप सभी, सभी जुड़ेंगे बच्चों, डेली के डेली सभी जुड़ेंगे, कोई मिस नहीं करेगा इस सीरीज को, एक भी बच्चा मिस नहीं करने वाला है इस सीरीज को, सारे जुड़ेंगे ए टू जेड। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या आएगा, बताओ जल्दी से। ए ऑप्शन आएगा, इंग्लिश में स्टेटमेंट सही नहीं है। Resultant values consist the entire of five. अच्छा अच्छा, the value of n a certain number, हाँ n when multiplied by thirteen, हाँ आगे पीछे हो रखी है भाई। कह रहा है कि उस संख्या, उस संख्या को बताओ जिसको तेरह से गुणा करने पर सारे अंक पांच बन जाएंगे। सारे अंक क्या बन जाएंगे? पांच। जैसे ये ऑप्शन दे दिया इसने, ये ऑप्शन दे दिया, अगर मैं इसको तेरह से गुणा करता हूं, देखो वैल्यू हमारे पास पहला, पहला ऑप्शन है फोर टू सेवन थ्री फाइव। अगर मैं इसको तेरह से गुणा करूं, तेरह गुणा पांच पैंसठ, छह उनतालीस और छह पैंतालीस, चार, तेरह गुणा सात इक्यानवे और चार पिचानवे, छब्बीस और नौ पैंतीस, तेरह गुणा चार बावन और तीन पचपन। ये तो पहले ही ऑप्शन में आ गया। ये तो क्या आ गया भाई, फर्स्ट ही ऑप्शन में आ रहा है, फर्स्ट ही ऑप्शन में आ रहा है। तो पहला ही ऑप्शन क्या हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन हमारा आंसर आ जाएगा। पहला ही ऑप्शन बच्चों हमारा आंसर आ जाएगा। क्या? बयालीस सात सौ पैंतीस। इसको अगर आप तेरह से गुणा करोगे तो सारे के सारे डिजिट पांच बनेंगे गुणनफल में, ठीक है। सारे के सारे डिजिट क्या आएंगे बच्चों, पांच आएंगे गुणनफल में। ये आपका आंसर रहेगा, सारे के सारे डिजिट पांच होने चाहिए, ठीक है, गुणनफल में। यूं भी कर सकते हो या फिर आप यूं भी ले सकते हो, पांच ये ऐसे लिख लो और इसको तेरह से भाग करो, तेरह से भाग करोगे तो तेरह से चार पे गया बावन, बचेगा तीन पांच, तेरह से तीन पे गया उनतालीस, आ, बचेगा यहाँ पे तेरह, दो पे जाएगा ना, तेरह से दो पे जाएगा छब्बीस, ठीक है, बचेगा कितना नौ, फिर पाँच आएगा, तेरह से सात पे जाएगा इक्यानवे, फिर चार आएगा, चार के बाद पाँच लगेगा, तेरह से तीन पे जाएगा उनतालीस, बचेगा कितना छः, छः के बाद पाँच आएगा, तेरह के बाद पाँच पे जाएगा पैंसठ। तो ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी ऑप्शन से भी, ऑप्शन की बजाय डायरेक्ट भी ढूंढ सकते हो। हाँ ऑप्शन से हो जाएंगे, ऑप्शन से हो जाएंगे, थर्टीन से मल्टीप्लाई कर लो। कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि वह छोटी से छोटी संख्या बताओ जिसको सात से गुणा करने पर, जिसको सात से गुणा करने पर सारे अंक पांच बनेंगे, छह बनेंगे, ऐसे डिजिट भी आते हैं, ऐसी ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, तो उनको भी आप ऐसे ही लेके सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है, ऐसे ही सॉल्व करते जाएंगे बच्चों। ओके चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़ो जल्दी से और बताओ क्या आएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है बच्चों, जल्दी से पढ़ो और आंसर बताओ क्या आएगा। वेरी गुड, हाँ डिवाइड भी कर सकते हो, पांच लिखो, पांच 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 की फॉर्म में दो दो अंकों में लिख लो, छह छह हैं, सारे अंक छह हो जाएं तो भी दो छह लिख लो, और उसके बाद भाग करते जाओ और जो रिमाइंडर आया ना उसके पीछे छह लगाते जाओ, छह लगाते जाओ, सात लगाते जाओ, ऐसे जो भी दे रखा भाई, ठीक है, पढ़ो जल्दी से। वेरी गुड, और सेशन को शेयर भी करो बच्चों। शाबाश, टू आएगा इसमें, क्या दे रखा है हमें, नंबर दे रखा है six one star two four six, छह से विभाजित होता है, ये पूरा छह से भाग हो जाता है। छह से भाग होने का मतलब है दो से और तीन से भाग हो जाए, छह से भाग होने का मतलब है दो और तीन दोनों से भाग हो जाए, दो से तो ये भाग हो रहा है, तीन से भाग होने का मतलब है अंकों का जोड़ छह और एक सात, सात और दो नौ, नौ और चार तेरह और छह उन्नीस, उन्नीस में कितना जोड़ें, उन्नीस में कितना जोड़ें कि तीन से भाग हो जाए, उन्नीस में कितना जोड़ें कि तीन से भाग हो जाए, उन्नीस के जस्ट बाद वाला तो इक्कीस आता है, ठीक है, उन्नीस में कितना जोड़ें कि तीन से भाग हो जाए, चौबीस भी हो सकता है, उन्नीस में कितना जोड़ें कि तीन से भाग हो जाए, सत्ताईस भी हो सकता है, और तीस नहीं हो सकता क्योंकि सिंगल डिजिट ग्यारह नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो यहां से स्टार की वैल्यू क्या आ रही है, दो, यहां से स्टार की वैल्यू पांच आएगी और यहां से स्टार की वैल्यू क्या आ जाएगी, आठ आ जाएगी। सवाल ये था कि छोटे से छोटा अंक क्या है, तो छोटे से छोटा अंक दो है। छोटे से छोटा अंक क्या है बच्चों, छोटे से छोटा अंक दो है, ठीक है, छोटे से छोटा अंक दो है। सबसे छोटा डिजिट चाहिए था हमें, सबसे छोटा डिजिट चाहिए था। वैसे ये भी बोल सकता है कि स्टार की जगह पे आने वाले संभावित अंकों का जोड़ क्या है, स्टार की जगह पे आने वाले संभावित अंकों का जोड़ क्या है? संभावित यहाँ पे दो भी है, पांच भी है और आठ भी है, तो संभावित अंकों का जोड़ कितना हो जाएगा? पंद्रह हो जाएगा। संभावित अंकों का जोड़ यहाँ पे कितना हो जाएगा? पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, तो संभावित अगर है तो ऐसे भी कर सकते हैं। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी पढ़ो और आंसर बताओ क्या आएगा। जल्दी पढ़ो और आंसर बताओ क्या आएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शाबाश, बहुत बढ़िया। सर इनको पहले ही कैंसिल कर दें, कर दो भाई, कैंसिल कर दो। चलो आगे बढ़ो, पढ़ो। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। जीरो आएगा कि दो आएगा बताओ? जीरो आएगा कि दो आएगा? हम्म देखो seven star one six eight, ये किससे भाग होना चाहिए? ये आठ से पूरा भाग होना चाहिए। आठ से पूरा भाग होता है तो आठ से भाग की पहचान तो इन तीन अंकों पे डिपेंड करती है। इन तीन अंकों से बनी संख्या अगर आठ से भाग हो रही है तो पूरी संख्या आठ से भाग हो जाएगी। इन तीन अंकों से बनी संख्या अगर आठ से भाग हो रही है तो पूरी संख्या आठ से भाग हो जाएगी। तो यहां पे ये तीन अंकों से बनी संख्या आठ से भाग हो रही है तो स्टार की जगह पे कुछ भी रख लो, seven one seven zero zero भी रख सकते हो, सेवन जीरो वन सिक्स एट होगा भाग, सेवन वन सिक्स एट होगा भाग, seven to one six eight भाग हो जाएगा, सेवन थ्री वन सिक्स एट भाग हो जाएगा, सेवन फोर वन सिक्स एट भाग हो जाएगा, सेवन फाइव वन सिक्स एट ये भी भाग हो जाएगा, सेवन सिक्स वन सिक्स एट ये भी भाग हो जाएगा, सेवन सेवन वन सिक्स एट ये भी भाग हो रहा है, सेवन एट वन सिक्स एट ये भी भाग हो रहा है, और सेवन नाइन वन सिक्स एट ये भी डिवाइड हो रहा है। तो कोई भी डिजिट रख सकते हो बच्चों, स्टार की जगह कोई भी डिजिट, वो एट की डिविजिबिलिटी का है ही नहीं। एट की डिविजिबिलिटी तो यहां तक ही है बच्चों, यहां तक, केवल इधर तक ही है, तीन अंकों तक ही है। आखिरी तीन अंकों से बनी संख्या अगर भाग हो रही है आठ से तो भाग हो पाएगी। आखिरी तीन अंकों से बनी संख्या भाग नहीं हो रही, आगे चाहे कुछ भी दे रखा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ आगे चाहे कुछ भी दे रखा हो, ये सारे नंबर भाग हो रहे हैं। स्टार की जगह जीरो रखोगे तब भी भाग हो जाएगा, जीरो रखोगे तब भी लास्ट में क्या डिजिट आ रहा है, एक सौ अड़सठ ही तो है। यहां भी एक सौ अड़सठ है, ये भी एक सौ अड़सठ है, ये भी एक सौ अड़सठ है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी एक सौ अड़सठ है, ये भी एक सौ अड़सठ है और ये भी क्या है, एक सौ अड़सठ है। Last three digit न, लास्ट थ्री डिजिट नंबर का ही खेल है इसमें, लास्ट थ्री डिजिट नंबर का ही खेल है इसमें।
ठीक है, हाँ, लास्ट थ्री डिजिट नंबर का ही खेल है सारा इसमें। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी पढ़ो और आंसर बताओ क्या आएगा। जल्दी पढ़ो बच्चों, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है। वेरी गुड, और साथ ही साथ शेयर करो, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार लेके जाने वाले हैं इस सीरीज को, बहुत ही शानदार आने वाली है ये सीरीज आपके लिए, सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है, सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है बच्चों, सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। पढ़ो, नेक्स्ट आ चुका है। Good afternoon Deepanshu ji, very good afternoon बच्चों। जो बच्चे लेट आए हैं उनको बता देता हूं, ढाई बजे क्लास शुरू करेंगे हम डेली, डेली ढाई बजे। Delhi Police हो चाहे Chandigarh Police हो चाहे एसएससी हो चाहे सीईटी हो, सबके फट्टे चक देंगे हम, फट्टे चक देंगे हम, Chak De Phatte सीरीज है हमारी ये, एग्जाम के फट्टे चकेंगे यहां से, है ना। हम्म, देखो क्या दे रखा है हमें, दिया हुआ है seven eight star five one seven, किससे डिविजिबल है बच्चों? इलेवन से, ग्यारह से पूरा भाग हो रहा है, ग्यारह से। तो स्टार की जगह पे क्या आएगा? तो इलेवन की डिविजिबिलिटी क्या होती है, एक डिजिट को छोड़ के एक को जोड़ दो, एक डिजिट छोड़ के एक को जोड़ दो। बिल्कुल राजेंद्र जी, सीटी मेंस के लिए भी बड़ी इंपॉर्टेंट रहेगी ये सीरीज। इनको ऐड कर दो बच्चों, ये हो गया एट प्लस स्टार। अब इनको ऐड कर दो, आठ और पांच तेरह और सात कितना हो गया बीस, ठीक है, तेरह और सात कितना है बच्चों बीस है, बीस है। अब ये कह रहा है कि ग्यारह से भाग होनी चाहिए, तो या तो इनका डिफरेंस जीरो आ जाए या इनका डिफरेंस ग्यारह आ जाए। जीरो तो आ नहीं सकता, इनका डिफरेंस जीरो आएगा तो स्टार की जगह बारह आएगा, तो जीरो तो आ नहीं सकता। डिफरेंस क्या आना चाहिए फिर, ग्यारह आना चाहिए। डिफरेंस ग्यारह कब आएगा, जब बड़े में से छोटे को घटाओगे, मतलब बीस में से माइनस करो आठ प्लस स्टार और बराबर रख लो ग्यारह के, ये कितना हो जाएगा बारह माइनस स्टार, बारह माइनस स्टार बराबर ग्यारह के। ग्यारह इधर आएगा तो स्टार की वैल्यू क्या आ जाएगी, स्टार की वैल्यू वन आ जाएगी। तो आंसर आपका क्या आएगा भाई, आंसर आपका यहाँ पे वन हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, आंसर यहाँ पे वन आ जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ पे बच्चों क्या आएगा, आंसर यहाँ पे आपका वन आ जाएगा। और इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है।
ग्यारह से भाग की पहचान, ग्यारह से भाग की पहचान है बच्चों, ग्यारह से भाग की पहचान है। एक ग्यारह से भाग की पहचान कैसे करते हैं? ग्यारह से भाग की पहचान करते हैं सम और विषम स्थानों के अंकों का अंतर। सम और विषम अंक नहीं, सम और विषम स्थान, प्लेस, इवन और ऑड प्लेसेस का डिफरेंस अगर आपका 11 से डिविजिबल है तो पूरी संख्या 11 से भाग हो जाएगी। यहां पे क्या दे रखा है, ये नंबर हमें दे रखा है, देखो यहां पे लिख लेते हैं, दोबारा समझा देता हूं, दोबारा इधर इधर दोबारा समझा देते हैं। सेवन एट स्टार पांच एक सात, ठीक है। हमने क्या किया, इनको ऐड कर लिया, तो ये हो गया seven plus eight plus star, ठीक है। इधर से इनको ऐड कर लिया, आठ और पांच तेरह और सात बीस। डिविजिबिलिटी इलेवन की ये होती है कि जो इवन और ऑड प्लेसेस पे जो डिजिट है उनका डिफरेंस, उनका डिफरेंस क्या आ जाए, अंतर, अंतर क्या आना चाहिए, अंतर आना चाहिए या तो जीरो या ग्यारह या फिर बाईस या फिर तैतीस। ये अंतर आएगा तो पूरी संख्या ग्यारह से भाग होगी। अब अगर अंतर जीरो चाहोगे तो यहां पे बीस है, यहां भी बीस होना चाहिए। बीस कब होगा, जब स्टार की जगह बारह, और बारह आ नहीं सकता क्योंकि बारह तो दो डिजिट में है, हमें चाहिए सिंगल डिजिट, हमें क्या चाहिए, सिंगल डिजिट। तो जीरो वाला तो यहां से हटा दो। अब डिफरेंस चाहिए ग्यारह, ग्यारह डिफरेंस, डिफरेंस का मतलब है बड़े में से छोटा, तो बीस में से, बीस में से हम क्या घटाएं, बीस में से x plus star eight plus star को घटा के बराबर रख लो ग्यारह। ग्यारह इधर आएगा, ये उधर चले जाएंगे, या इसको घटाओगे तो ये क्या बनेगा, बारह माइनस स्टार बराबर है ग्यारह के। तो स्टार की वैल्यू यहां से भी क्या आ रही है, यहां से भी वन आ रही है। स्टार की वैल्यू क्या आ रही है बच्चों, यहां से भी वन आ रही है, ठीक है। इस तरीके से कर सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ले आते हैं, पढ़ो जल्दी से और बताओ क्या आंसर आएगा। धन्यवाद भाई दीपांशु जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। समझ आ रहा है ना सभी को? समझ के जाना है भाई, समझ के जाना है। नंबर पक्के करने हैं यहां से, हर क्लास से नंबर पक्के होंगे, हर क्लास से नंबर पक्के होते चले जाएंगे, कंसेप्ट भी अच्छे हो जाएंगे और नंबर भी पक्के हो जाएंगे, है ना। हाँ पढ़ो, शाबाश, नंबर पक्के करते चलो यहां से, नंबर पक्के करते चलो भाई।
शाबाश, बिल्कुल आज फर्स्ट क्लास है इस सीरीज की। वैसे तो बहुत सारी हजारों क्लास हम ले चुके हैं यूट्यूब पे, बट ये जो सीरीज आज हमने चालू की है ना, इसकी पहली क्लास है, इसकी पहली क्लास है। पढ़ो जल्दी से, शाबाश, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। क्या आएगा? फोर आएगा। क्या दे रखा है देखो, हमें वैल्यू दे रखी है six five three X Y, और ये डिविजिबल है किससे? नाइन्टी से डिविजिबल है। नाइन्टी से डिविजिबल का मतलब है संख्या नौ से और दस से भाग हो जाए, और दस से भाग होने का मतलब है आखिरी डिजिट जीरो हो। आखिरी डिजिट तो जीरो है। अब इसका हिसाब किताब करना है, अंकों का जोड़ किससे भाग होना चाहिए? नौ से, तभी तो ये नौ से भाग हो पाएगी। अंकों का जोड़ नौ से भाग होगा तभी तो ये नौ से भाग हो पाएगी। तो कैसे करेंगे, ध्यान से सुनो। छह और पांच ग्यारह और तीन चौदह, चौदह में कितना जोड़ें? चौदह में x जोड़ें कि नौ से भाग होने वाली संख्या मतलब अठारह बन जाए। तो x की वैल्यू क्या आ रही है? x की वैल्यू चार आ रही है। x हमारा चार है, y हमारा जीरो है। हमें x और y के अंकों, y अंकों का योग क्या होगा, मतलब x प्लस वाई चाहिए तो चार प्लस जीरो कितना आ जाएगा? चार प्लस जीरो करेंगे तो चार ही आएगा। तो आंसर हमारा क्या आएगा बच्चों? आंसर यहां से फोर आ जाएगा। नौ का डिविजिबिलिटी होता है अंकों का जोड़ नौ से भाग हो जाए। नाइन की डिविजिबिलिटी क्या होती है भाई? अंकों का जोड़ नौ से पूर्णतः विभाजित हो जाए। सी ऑप्शन एकदम सही जवाब दिया बच्चों आप लोगों ने, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा ही आ गया है, बताओ जल्दी से, बताओ। यदि संख्या दो तीन चार आठ सात के टू आठ से विभाजित है, के के सभी संभव अंकों का योग क्या होगा? एक को छोड़ के, वन को छोड़ के बाकी जितने भी पॉसिबल है ना उन सब का जोड़ क्या होगा, यह हमें निकालना है, यह हमें निकालना है। नमस्कार भाई ठाकुर साहब जी, ठाकुर साहब भी आए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। सुरेश फोगाट जी बहुत बहुत धन्यवाद। गुड आफ्टरनून ठाकुर साहब।
ऑल इन, अच्छा शाबाश सर। पिछले क्वेश्चन रिपीट करना है, पिछला क्वेश्चन रिपीट करना है। देखो बच्चे, कोई भी नंबर दे रखा है, ये 90 से डिविजिबल कब होगा? ये 90 से डिविजिबल तब होगा जब यहां पे तो जीरो होगी और ये ये पूरी संख्या के अंकों का जोड़ 9 से पूरा भाग हो जाएगा। 6 और 5 11 और 3 14, 14 में कितना जोड़ें कि 9 से भाग हो जाए? 18, 9 से भाग होने वाला नंबर अगला क्या है? 18 है, उसके बाद 27, 27 पे जा नहीं सकता तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है? 4, 4 और 0 का जोड़ ही तो करना है। 4 और 0 का जोड़ क्या बनेगा? 4 ही बनेगा। ये पिछला क्वेश्चन था। इसमें देखो बच्चों क्या है, ये हमें दे रखा है 2 3 4 8 7 के 2, 8 से भाग होने वाले सभी संभावित मानों का जोड़ क्या है? एक को छोड़ के, एक को छोड़ के बाकी सबका जोड़ हमें निकालना है। सर डिविजिबिलिटी रूल्स बता दो। रानी जी एक एक करके बता रहा हूं, जिस जिस क्वेश्चन में जिसका रूल आ रहा है ना उसका रूल मैं आपको बताते जा रहा हूं, बाकी अलग से भी बता देंगे, चिंता ना करो। देखो ये 7 से भाग होगा कब? जब यहां पे 8 से, 8 से, 8 से अगर हम इसको भाग करने लग जाएं, सेवन के टू है, 8 से भाग करेंगे तो ये कितना है, ये कितना है भाई? 8 की टेबल में 2 किस किस में आता है? एक तो 32 में आता है, है ना, एक किस में आता है भाई? 32 में आता है ना, 32 में आता है, 72 में आता है, और किस में आता है? 8 की पूरी टेबल में अगर हम देखें तो 32 में आएगा और 72 में आएगा, और तो किसी में 2 नहीं आ रहा है 8 की टेबल में, है तो एक तो 32 में आता है, एक 72 में आता है, ठीक है। 32 में आएगा तो यहाँ पे कितना आना चाहिए? 75 आना चाहिए, 75 होगा, यहाँ पे 5 होगा, 5 5 होगा तो 8 9 पे जाएगा, 72, बचेगा 3 2, 8 से पूरा भाग हो गया, 8 चौक 32, ठीक है। मतलब एक तो वैल्यू क्या है, के की जगह पे 5 आ सकता है, ठीक है। फिर 7 कब आएगा? 7 यहां पे तब आएगा जब ये वैल्यू यहां पे 1 हो, जब यहां पे क्या हो, 1 हो। 7 कब आ सकता है? जब यहां पे 1 हो। कैसे? सेवन के टू है, अगर यहां पे 1 है, 8 से भाग कर रहे हो, 8 पे गया 64, बचेगा कितना? 7 2, फिर 8 से 9 पे जाएगा 72, 72 पूरा भाग हो गया ना। तो के की वैल्यू क्या क्या है? के की वैल्यू एक तो 1 है, एक 5 है, दोनों का जोड़ करना है, सभी का जोड़ करना है, लेकिन एक को छोड़ के, एक को छोड़ेंगे तो 5 ही आएगा, एक को अगर आप छोड़ दोगे तो क्या आएगा? 5 ही तो आएगा, और क्या आ सकता है? और कोई भी आ सकता है यहाँ पे, और कोई वैल्यू भी आ सकती है क्या?
और कोई वैल्यू भी आ सकती है क्या? हम्म बताओ, और कोई वैल्यू भी आ सकती है? ए आएगा मेरे हिसाब से तो आंसर। रिमाइंडर हमें यहाँ पे तीन और सात चाहिए, तीन और सात रिमाइंडर पांच होगा तो तीन आ सकता है, क्योंकि बहत्तर और एक तो चौसठ है, चौसठ के बाद बहत्तर है जो आठ से भाग हो रहा है, ठीक है। चौसठ यहाँ पे छह है नहीं, आगे तो सात ही है, यहाँ तो सात ही है ना, तो दो ही वैल्यू बनती हैं जिनको रखने से आएगा। नौ भी आ सकता है सर, नौ भी आ सकता है इधर, हाँ नौ भी आ सकता है भाई, बिल्कुल सही कह रहे हो, नौ भी आ सकता है, यहाँ पे नौ भी आ सकता है, सही बात, बिल्कुल गजेंद्र जी आपकी बात एकदम सही है। सेवन के टू आठ से भाग करें, अगर यहाँ पे नौ होगा तो आ, आठ पे जाएगा बहत्तर, बचेगा सात दो, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, आठ पे जाएगा बहत्तर, तो के की वैल्यू नौ भी हो सकती है भाई, के की वैल्यू नौ भी हो सकती है, तो सी ऑप्शन आपका आंसर एकदम सही रहेगा, सी ऑप्शन आपका आंसर यहां से एकदम सही रहेगा। हाँ फोर्टीन ही आएगा, समझ गया मैं, बिल्कुल नौ भी आ सकता है, नौ भी आ सकता है, सात भी तो, हाँ यहाँ पे सात भी तो बहत्तर कब बनेगा, जब सात भी रिमाइंडर हो सकता है, या बत्तीस, बत्तीस और बहत्तर होंगे तभी तो आएगा। यहाँ पे नौ भी आ सकता है भाई, नौ भी आ सकता है, बिल्कुल सही बात है। तो आंसर आपका फोर्टीन आएगा, फाइव नहीं आएगा, ठीक है। नमस्कार भाई, नमस्कार सभी बच्चों को नमस्कार। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे लग चुका है, जल्दी से पढ़िए और आंसर बताइए क्या आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लग चुका है बच्चों, जल्दी से पढ़िए और आंसर बताइए क्या आएगा। नो भी आ सकता है, बिल्कुल सही कहा है गजेंद्र नेहा जी, बहुत बढ़िया, शाबाश। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, पढ़िए जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है बच्चों, जल्दी से पढ़ो। निम्नलिखित में से कौन किससे विभाजित है? हमें वैल्यू दे रखी है, वैसे तो ये सर्ड्स में भी हम लेके आएंगे क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन में भी आएगा, लेकिन Number System में भी आ गया है ये सवाल, तो इसको यहां से भी हम उड़ा सकते हैं, यहां से भी हम सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे? जो भी वैल्यू है ना उसको, जिसको कॉमन निकाल सकते हो निकाल लो। सात चार की पावर इकसठ को कॉमन निकाल सकते हैं, ये चार की पावर जीरो है, चार की पावर एक है, चार की पावर दो है और चार की पावर तीन है।
चार की पावर इकसठ, यहाँ पे क्या है, एक प्लस में चार प्लस में सोलह प्लस में चौसठ, कितना बच्चों चौसठ। इन सबको जोड़ेंगे तो चार की पावर इकसठ गुणा में क्या है पिचासी, ठीक है पिचासी है। अब यहां से अगर हम देखें तो क्या कोई वैल्यू ऐसी है चार और पिचासी में जो तीन से भाग होती है? नहीं है। ग्यारह से भाग होती है? नहीं है। तेरह से भाग होती है? नहीं है। दस से भाग होने वाला बन सकता है। यहाँ पे दस से भाग होने वाला कैसे बनेगा? दस में दस के फैक्टर अगर आप करते हो, दस को हम क्या लिख सकते हैं, दस को लिख सकते हैं दो गुणा पांच। पांच तो इसको भाग कर देगा और दो इसको भाग कर देगा। पांच तो भाग करेगा पिचासी को और दो भाग करेगा चार की पावर इकसठ को, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका आंसर बिल्कुल सही आएगा। एक तो ये सवाल है, इसके जैसा एक सवाल और आता है, दो दो ही सवाल हैं, ये दो ही क्वेश्चन है। एक है तीन की पावर छब्बीस, तीन की पावर सत्ताईस, तीन की पावर अट्ठाईस और तीन की पावर उनतीस, निम्न में से किससे भाग होता है, ऐसा क्वेश्चन आता है। उसके ऑप्शन हमें देखने हैं, उसके ऑप्शन हमें देखने होते हैं बच्चों। इसमें बताओ इसकी वैल्यू कैसे आएंगी, इसमें क्या क्या ऑप्शन ऑप्शन भी दे देता हूं मैं। ए ऑप्शन आपको दे रखा है सत्रह, बी ऑप्शन आपको दे रखा है ग्यारह, सी ऑप्शन आपको दे रखा है तेरह और डी ऑप्शन आपको दे रखा है बच्चों, डी ऑप्शन हम ले लेते हैं यहाँ पे तेरह की बजाय एक ऑप्शन हम ले लेते हैं तीस और एक ऑप्शन हम ले लेते हैं बच्चों नन ऑफ these, none ले लेते हैं इनमें से। ये कैसे कैसे रहेगा sir? Maths practice book available है क्या? बिल्कुल है बच्चों, बिल्कुल है। और एसएससी के लिए तो स्पेशल बनाई जा रही है बच्चों, एसएससी के लिए तो स्पेशल बनाई जा रही है। बताइए जल्दी से, शॉर्ट ट्रिक सॉल्यूशन भी दिए जा रहे हैं एसएससी के लिए जो बुक बन रही है उसमें। क्या आएगा बताओ, क्या करें इसमें से, क्या कॉमन निकाल सकते हैं? Three raise to power twenty six, ये आएगा three raise to power zero, three raise to power one, three raise to power two, three raise to power three. Twenty seven plus nine और प्लस थ्री और plus one, twenty seven plus three तो थर्टी हो जाएगा, नाइन प्लस वन फोर्टी हो जाएगा, तो ये हो गया three raise to power twenty six into में क्या आएगा फोर्टी। यहां से अगर आप देखोगे तो सत्रह भाग नहीं करेगा, ग्यारह भाग नहीं करेगा, तो भाग क्या करेगा, भाग करेगा इसको थर्टी। थर्टी कैसे डिवाइड करेगा, थर्टी को आप देखोगे तो थर्टी के फैक्टर है थ्री इंटू टेन, तीन तो इसको भाग कर देगा और टेन इसको डिवाइड कर देगा बच्चों। तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे सी ऑप्शन आएगा।
ठीक है, आंसर क्या आएगा बच्चों? आंसर आ जाएगा सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए और बताइए जल्दी से क्या आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, जल्दी से पढ़िए और आंसर बताइए, जल्दी से पढ़िए बच्चों। बताओ भाई बताओ, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लग चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लग चुका है, वेरी गुड। बताओ क्या आएगा? 8512 के समीपतम कौन सी संख्या है जो 75 से पूर्णतः विभाजित होती है? 8512 के समीपतम 75 से भाग होने वाली संख्या। सबसे पहले तो वन पे जाएगा ये 75, बचेगा 10 एक, फिर वन पे जाएगा 75, बचेगा 26, फिर टू आ जाएगा। अब यहां से अगर आप देखोगे तो यहां से यहां से कैसे करेंगे भाई? हेलो, बताओ बच्चों क्या आएगा? देखो 262 है ना, 262 है। अब किस पे जाएगा ये? अब तीन पे जाएगा, 225, 225। अब यहां से अगर आप देखोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा बताओ? रिमाइंडर ये आएगा सेवन और ये आ जाएगा थ्री, ठीक है। 37 रिमाइंडर आया है। 37 अगर इसमें से घटा दिया जाए तो पूरी भाग हो जाएगी, पूरी भाग हो जाएगी। तो 8512 माइनस थर्टी सेवन और डिवाइड करोगे तो यहाँ पे वैल्यू माइनस करोगे तो क्या आएगा? फाइव आएगा। ये हो जाएगा आपका seven then four eight, eight four seven five, eight four seven five ये आपका आंसर आएगा। किस ऑप्शन में है? फर्स्ट ऑप्शन में है। यहाँ पे एक वैल्यू और बनती है, एडिशन की वैल्यू और बनती है। ऐड क्या करेंगे? ऐड करेंगे इनका डिफरेंस, इनका डिफरेंस थर्टी एट है। तो एट फाइव वन टू में अगर थर्टी एट ऐड कर देते हैं, ऐड करेंगे तो ये वैल्यू क्या आएगी? जीरो, ये आएगा फाइव, ये आएगा फाइव और ये आ जाएगा एट। ये भी डिवाइड होता है और ये भी डिवाइड होता है, लेकिन इसमें ज्यादा नजदीक कौन है? ज्यादा नजदीक है थर्टी सेवन जिसमें रिमाइंडर आया है वो ज्यादा नजदीक है। थर्टी एट ऐड किया तो वो तो थर्टी एट ज्यादा है, 37 कम है, एक वैल्यू 37 कम है और एक वैल्यू 38 ज्यादा है, तो नजदीक कौन सी हुई? जो 37 कम है। तो आंसर आपका क्या आ जाएगा? 8475, ये आपका आंसर रहेगा। वैसे ये दोनों वैल्यू है जो इसके आसपास में डिवाइड होती है, लेकिन ज्यादा नजदीक कौन सा है? 8475 ज्यादा नजदीक है बच्चों, 8475 ज्यादा नजदीक है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने ऐसा ही है, बताओ जल्दी से क्या आंसर आएगा, पढ़ो पढ़ो जल्दी से। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। डेली सवा दो बजे बच्चों हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लेके आएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको करवाएंगे, टॉपिक वाइज करवाने मैंने स्टार्ट किए हैं। आज हमने Number System के कुछ बेसिक क्वेश्चंस को किया है, इंपॉर्टेंट है, बेसिक है, कुछ एक टाइप भी आपकी आज क्लियर हुई होंगी। पढ़ो बच्चों, शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। साथ के साथ शेयर भी करो बच्चों। हमें दे रखा है 9212 और इसको डिवाइड करना है किससे? 89 से। इसके क्लोज नंबर हमें, इसके क्लोजेस्ट नंबर हमें चाहिए, तो कैसे होगा ध्यान से सुनो। सबसे पहले तो 1 पे जाएगा 89, बचेगा 310, फिर आ जाएगा 2। अब कितने पे जाएगा? 3 पे जाएगा, 4 पे तो जा नहीं सकता, 3 पे लेके जाते हैं पहले तो। 3 पे लेके जाएंगे तो 3 से करो, 3 गुणा 9 27, 24 और 2 क्या हो जाएगा 26। अब यहां से अगर हम माइनस करते हैं, माइनस करते हैं तो ये वैल्यू क्या आएगी भाई? 5 आएगा, फिर 4 आएगा, 45 है। और देखो ध्यान से सुनो, यहां पे 45 रिमाइंडर है और दूसरा डिफरेंस कितना है 44 है। ठीक है, तो 9212 में से चाहे 45 घटा दो, घटाओगे तो ये वैल्यू 7 आएगी, फिर 6 आएगा और ये 1 और ये आ जाएगा 9। ठीक है, या फिर 9212 में ऐड कर दोगे क्या 44, 44 ऐड करोगे तो 6529, two five, two, nine two five six, nine two five six, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, दोनों ऑप्शन में है, दोनों के दोनों वैल्यू ऑप्शन में है, ये भी ऑप्शन में है और बी वाला भी ऑप्शन में है, दोनों ऑप्शन में है। लेकिन यहां से आप डिफरेंस देखोगे ना, जो जिसके बीच में कम डिफरेंस है, एक तो डिफरेंस 45 है, एक डिफरेंस 44 है, जिसमें कम डिफरेंस है वो वाली वैल्यू आपका आंसर रहेगा। और बी ऑप्शन कई सारे बच्चों ने दिया है इस बार, इनका आंसर एकदम सही है। ठीक है, तो आप सभी का आंसर बिल्कुल सही था बच्चों, एकदम सही था। मैं आपके लिए एक क्वेश्चन और लेके आता हूं बच्चों, आप सभी के लिए एक क्वेश्चन और लेके आता हूं Number System का ही। टाइम हो गया है क्लास का, एक होमवर्क क्वेश्चन और दे देता हूं मैं आप लोगों को, वो आप करके आएंगे। एक होमवर्क क्वेश्चन और दे देता हूं मैं आप लोगों को, वो आप करके आएंगे बच्चों। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, इसी टाइप का क्वेश्चन है बच्चों, इसी टाइप का क्वेश्चन है। ये मैं आपको दे रहा हूं होमवर्क। ठीक है, टाइम हो गया है क्लास का, टाइम हो गया है क्लास का। ये है आप सभी के लिए होमवर्क, घर से करेंगे आप इस क्वेश्चन को। ठीक है सर, आप किस टाइम सोते हो रात को? <laughs> भाई रात को सोने का टाइम तो कुछ भी नहीं पता, साढ़े नौ बजे पौने दस बजे तो यहीं से जाते हैं, उसके बाद डिनर करते हैं, पहले जाते नहाते हैं, डिनर करते हैं, फिर टाइम लगभग ग्यारह सवा ग्यारह तो बज ही जाते हैं, ग्यारह सवा ग्यारह तो बज ही जाते हैं। ठीक है, सेशन कैसा रहा, क्वेश्चंस समझ आए सभी को, ये कमेंट सेक्शन में आप डाल देना और जाते जाते सेशन को शेयर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कल मिलते हैं ढाई बजे एक नए सेशन के साथ, Number System के नए टाइप के साथ, नए क्वेश्चंस के साथ। अभी आज के लिए इतना ही, bye bye, thank you, take care. Share पक्का करना बच्चों।